नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं PLANETT PANDEY और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे। इन तमाम ग्रहणों के बीच में, तमाम कठिन समय के बीच में एक बहुत अच्छी ग्रह स्थिति बनने को बिल्कुल तैयार है। देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में हैं और इसी वक्री अवस्था में अपनी प्रिय राशि धनु में प्रवेश करने वाले हैं। और देवगुरु बृहस्पति का धनु राशि में यह परिवर्तन हम सबके जीवन में ज्यादातर मामलों में बेहतर परिणाम लेकर के आएगा, बेहतर स्थितियाँ लेकर के दिखाएगा। इसके बारे में चर्चा करेंगे, आपकी राशियों पर क्या इसका असर पड़ेगा, इसको भी समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, बृहस्पति 30 जून को शाम के समय धनु राशि में चले जाएँगे। अभी तो वक्री स्थिति में हैं, तो वक्री स्थिति में ही बृहस्पति 30 जून को धनु राशि में प्रवेश कर जाएँगे और वक्री होकर धनु राशि में तकरीबन 14 सितंबर तक रहेंगे। फिर वो मार्गी हो जाएँगे, डायरेक्ट हो जाएँगे और 20 नवंबर तक धनु राशि में बने रहेंगे। यानी तकरीबन 30 जून से लेकर के 20 नवंबर तक बृहस्पति धनु राशि में विद्यमान होंगे और धनु राशि में बृहस्पति का होना ज्यादातर लोगों के लिए राहत की सांस लेकर के आएगा। अगर हम देश दुनिया की बात करें तो देश दुनिया में फैली हुई इस बीमारी के लिए कोई बहुत सटीक चीज सामने आएगी, कोई बहुत अच्छी चीज सामने आएगी जिससे इस बीमारी को नियंत्रित कर पाना आसान होगा। बृहस्पति के धनु में जाने के बाद कोई अथॉरिटी वाली चीज, कोई शोध के बाद की चीज सामने आ सकती है बृहस्पति के धनु में जाने के पश्चात। दूसरी बात, जो युद्ध जैसी स्थितियाँ या तनाव जैसी स्थितियाँ हैं वो लगभग आप देखेंगे कि 20 जुलाई के बाद से धीरे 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 कम होनी शुरू हो जाएँगी और सीमावर्ती जो तनाव हैं वो भी धीरे धीरे समाप्त होंगे। भारत के लिए धनु का बृहस्पति बहुत फायदेमंद सिद्ध होगा और धनु राशि में गया हुआ बृहस्पति भारत की स्थिति को देश दुनिया में मजबूत करेगा। हमारे और आपके जीवन में भी जो रोजगार से संबंधित समस्याएँ चली आई कि रोजगार में दिक्कतें आ रही हैं, लोगों की नौकरियाँ छूट रही हैं, इस तरह की जो प्रॉब्लम हो रही है, इस प्रॉब्लम की स्थिति में भी सुधार होता हुआ दिखाई देगा। अब ये जानते हैं कि अलग-अलग राशियों पर इस परिवर्तन का प्रभाव क्या होगा। अगर मेष राशि की बात करें तो आपके संतान पक्ष की उन्नति होने की संभावना बनती है और इस समय आपको यात्राओं से या विदेश से कोई फायदा हो सकता है। इसकी सूचना मेष राशि वालों के लिए 20 नवंबर तक दिख रही है।
वृष राशि वालों की बात करें तो थोड़ा सा स्वास्थ्य का तो आपको ध्यान रखना है, लेकिन वृष राशि वालों की आर्थिक स्थिति अच्छी होगी, संपत्ति का फायदा होगा, धन का मामला बहुत अच्छा होगा, ईश्वर की कृपा का अनुभव भी हो सकता है, यानी वृष के लिए भी मामला बहुत सुंदर रहेगा। अगर मिथुन राशि की बात करें, आप अपने विवाह के लिए परेशान हैं या विवाह के बारे में अवसर खोज रहे हैं तो आपकी शादी इस समय तय हो सकती है और जो रिश्तों से संबंधित दिक्कतें आपकी ज़िंदगी में चली आ रही थी वो दिक्कतें दूर होंगी। रुका हुआ फंसा हुआ पैसा भी मिथुन राशि वालों को इस समय 30 जून से लेकर 20 नवंबर के बीच में प्राप्त होगा। कर्क राशि की बात करें तो करियर में अगर आप बदलाव चाहते हैं या चाहती हैं तो इस समय आपके करियर में बदलाव हो सकता है और ये बदलाव आपके लिए निश्चित रूप से फायदेमंद रहेगा। धन की प्राप्ति होगी, कर्ज से छुटकारा मिलेगा, थोड़ी दौड़ भाग तो बढ़ेगी लेकिन चीजें आपके नियंत्रण में आ जाएँगी। सिंह राशि, आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा, आपकी मानसिक चिंता ठीक होगी, आपके रुके हुए काम ठीक होंगे, आपका संतान पक्ष बहुत बेहतर होता हुआ दिखाई देगा। कन्या राशि, करियर के मामले में चीजें पहले से ज्यादा बेहतर होंगी, स्थिर होंगी, आपको फायदा होगा, आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा और हो सकता है कि कोई रुका हुआ फंसा हुआ पैसा आपको मिल जाए या हो सकता है कि घर में किसी तरह के मांगलिक कार्य होने की संभावना इस समय में आपके बने। कुल मिला के स्थितियां आपके लिए ठीक हैं। संपत्ति संबंधी कोई काम करना चाहते हैं, बिल्कुल सही मौका है कन्या वालों के लिए। संपत्ति संबंधी काम 20 नवंबर के पहले आप कर सकते हैं। तुला राशि की अगर बात करें तो तुला राशि वालों को यात्रा करने से थोड़ा फायदा होगा। हालाँकि यात्रा में थोड़ी सावधानी रखनी है, लेकिन यात्राओं से फायदा होगा, रिश्तों की मुश्किलें दूर होंगी और करियर में आपके उन्नति हो सकती है, प्रमोशन हो सकता है, नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं जो आपके लिए फायदेमंद रहेंगी। वृश्चिक राशि की अगर बात करें तो आपके करियर पे जो संकट के बादल चले आ रहे थे, जो मुश्किलें चली आ रही थी, वो बिल्कुल दूर हो जाएंगी। साथ ही साथ आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति होगी, धन की स्थिति आपकी बेहतर होगी, परिवार में शांति आएगी। लेकिन कोई भी वाद विवाद मत करिएगा, अहंकार में आके झगड़ा वगड़ा मत करिएगा, किसी से पंगेबाजी मत करिएगा, वरना यहां मुश्किल में पड़ेंगे। बाकी मामले आपके लिए बहुत सुंदर हैं। धनु राशि की बात करें तो आपके स्थान परिवर्तन की, करियर में बदलाव की संभावनाएं हैं। आपके लिए संकेत बहुत अच्छे हैं। आपका मानसिक तनाव कम होगा, रुके हुए काम पूरे होंगे, लेकिन जोश में आकर के अपनी योजनाएं दूसरों को ना बताएं और जहां तक संभव हो अहंकार से बचाव करें।
मकर राशि की बात करें, देखिए थोड़ा स्वास्थ्य का तो आपको ध्यान रखना होगा, सेहत को लेकर लापरवाही मत करिएगा, खासतौर से लिवर या पेट की समस्याओं से बचिएगा इस समय। लेकिन बाकी मामले आपके ठीक हैं, आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, करियर में आपको बेनिफिट होगा, आपके शत्रु विरोधी शांत होंगे, इस समय कोई नई संपत्ति खरीदेंगे या बेचेंगे, इसकी संभावना आपके लिए बन रही है। कुंभ राशि की बात करें तो आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर होगी, पैसे रुपए को लेकर कोई खास मुश्किल नहीं है, स्वास्थ्य आपका बेहतर होगा, ज़्यादा आध्यात्मिक हो सकेंगे, संतान पक्ष की उन्नति हो सकेगी। लेकिन साथ ही साथ कुंभ वालों को इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि कीमती सामान संभाल कर रखें, कहीं कोई चोरी ना हो जाए, कोई पैसा वैसा गिर ना जाए। मीन राशि की बात करें तो आपके करियर में परिवर्तन की संभावना है और ये परिवर्तन आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। अगर आप बदलाव करना चाहते हैं तो सही समय है, अगर बदलाव नहीं करते तो जहां पर हैं वहीं पर करियर में पदोन्नति होने के, प्रमोशन होने के योग आपके लिए बनते हैं और इस समय आपको संपत्ति का, प्रॉपर्टी का, वाहन का लाभ भी हो सकता है। तो कुल मिला के जो बृहस्पति का धनु राशि में प्रवेश है, तकरीबन 30 जून से लेकर 20 नवंबर तक की जो स्थिति है, ये बहुत ही सुखद है और सब व्यक्तियों के लिए कुछ न कुछ देने वाली दिखाई दे रही है। लेकिन अगर इस परिवर्तन से फायदा उठाना चाहते हैं तो 3-4 काम जरूर कर लीजिए। नित्य प्रातः सूर्य को जल चढ़ाइए, जल में थोड़ी सी हल्दी मिलाइए। रोज सवेरे 108 बार ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः इस मंत्र का जप करिए या विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए। हल्दी का तिलक लगाइए या पीले रंग का रुमाल अपने पास में रखिए। मांस मदिरा से और उल्टे सीधे भोजन और आहार से बचिए, क्योंकि बृहस्पति एक सात्विक ग्रह है। जितना सात्विक रहेंगे फायदे उतने ही ज्यादा आपको होंगे। तो PLANETT PANDEY की आज की पेशकश में फिलहाल बस इतना ही। जैसा कि आपको वादा किया था हमने कि सप्ताह में एक दिन हम लाइव होंगे और जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं उनके प्रश्नों के उत्तर देंगे। तो मैं आपको याद दिला दूं कि कल यानी रविवार के दिन हम दोपहर में 12 बजे लाइव होंगे और 12 बजे आप हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर जुड़ सकते हैं और यूट्यूब चैनल पर जुड़ करके लाइव में अपने प्रश्नों के उत्तर जान सकते हैं। कोशिश करिएगा कि अपनी जन्म की तारीख, जन्म का समय, जन्म का स्थान और एक कोई महत्वपूर्ण सवाल आप हमें भेजें तो उस प्रश्न का उत्तर हम तुरंत लाइव कार्यक्रम के माध्यम से देंगे और ये सिलसिला कोशिश करेंगे कि हर सप्ताह आगे चलता रहे। तो एक बार और निवेदन कर दूं आपसे कि धर्म और ज्योतिष की जानकारियों के लिए, साथ ही साथ अपने सवालों के लाइव कार्यक्रम में जानकारी के लिए आप हमें जरूर सब्सक्राइब करें। हमारा यूट्यूब चैनल है PLANETT PANDEY के नाम से, इसे सब्सक्राइब करें तो बहुत अच्छा रहेगा। तो आज के लिए हमारे इस अंक में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।